हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, क्या आपको भी थायराइड, PCOD या फिर शुगर की प्रॉब्लम की वजह से आप प्रेगनेंसी नहीं कंसीव कर पा रही हैं? अगर ऐसा है तो इस वीडियो में सारी जानकारी डिटेल में बताई गई है। वीडियो को पूरा देखें और वीडियो में बताए गए जानकारी को समझें, अपने ऊपर फॉलो करें ताकि आप इस समस्या से छुटकारा आपको मिले और आप जल्दी से जल्दी आप प्रेगनेंसी कंसीव कर लें। फ्रेंड्स, होता क्या है कि जब आपको थायराइड होती है तो आपको मोटापा भी होता है, आपका मेटाबॉलिज्म लो हो जाता है, जिससे कि आपके हार्मोनल जो होते हैं, हार्मोन जो होते हैं वो डिसबैलेंस हो जाते हैं और बार-बार आपको गर्भपात होने की समस्या हो जाती है। यही चीज़ PCOD में भी होती है, यही चीज़ आपको शुगर जो आपका लेवल होता है अगर आपका हाई रहता है तो होता है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने दिनचर्या में तीन चीज़ों का इस्तेमाल ज़रूर करना है, जिससे कि देखिए फ्रेंड्स, छोटी-छोटी गलतियां आप कर जाती हैं जिससे कि आपको प्रेगनेंसी हो के भी जो है ख़राब हो जाती है। तो आपको अपने प्रेगनेंसी में छोटी-छोटी गलतियां बिल्कुल भी नहीं करनी है। अगर आपको PCOD है, थायराइड है या फिर शुगर है या फिर अन्य कोई भी बीमारी है तो जो डॉक्टर आपको उसका दवा दिए हैं, पाइल्स दिए हैं, उसको तो लेना है। अगर होम्योपैथिक ले रही हैं तो, एलोपैथिक ले रही हैं तो, या फिर ए टू जेड कोई भी आप दवा ले रही हैं तो उसको तो एक थायराइड की दवा आती है जो सुबह सुबह लिया जाता है, तो वो दवा तो आप लेना ही लेना है। लेकिन इतने दिन से आप अपने दिनचर्या में, अपनी लाइफ में जो भी गलतियां की हैं, लेकिन अब आप अपने दिनचर्या में, लाइफ में सीरियस हो जाइए कि नहीं मुझे बेबी चाहिए और मुझे मैं करके रहूँगी। उसके लिए तो सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको जितनी भी ग्रीन वेजिटेबल आते हैं, जितनी वो सारे एक दिन में आपको एक वेजिटेबल ज़रूर शामिल करने हैं। लौकी, तरोई, पंपकिन या फिर गोभी, आपको थोड़ा सा उसको नहीं खाना चाहिए। जो ब्रोकली आती है ना, उसको आपको नहीं सेवन करना चाहिए। ब्रोकली में पत्ता गो ब्रोकली हो गया और थोड़ा सा कैबेज, पत्ता गोभी हो गया, ये थोड़ा सा आपको कम खाना चाहिए। इसके अलावा पूरी सब्जियां, हरी पत्तेदार सब्जियां आपके डाइट में एक बाउल होने ही होने चाहिए। इसके अलावा जो सलजम आते हैं, सलजम भी आपको नहीं खाने चाहिए अगर आप थायराइड, PCOD की जो है पेशेंट हो तो। इसके अलावा फ्रेंड, जितने भी सोयाबीन की जो चीज़ें आती हैं, सोयाबीन की बड़ियाँ हो गई, सोयाबीन सोयाबीन का जो सीड्स आते हैं या फिर सोयाबीन का टोफू आता है, मतलब सोयाबीन की जो भी प्रोडक्ट्स आते हैं उसको आपको इस समय नहीं खाने चाहिए, नहीं तो आपके हार्मोन को ये बिगाड़ देते हैं।
इसके अलावा फ्रेंड्स दूसरा जो होती है प्रोटीन। जो थायराइड की पेशेंट होती हैं उनका मेटाबॉलिज्म बहुत कम रहता है, उनका वज़न काफ़ी बढ़ता है। तो इसमें अगर आप अपना ये सोचती हैं, मतलब ये जानना चाहती हैं कि आपका जो है मेटाबॉलिज्म ठीक है, अच्छा है कि नहीं, तो सबसे पहले अपने वज़न, अगर आपका वज़न नहीं बढ़ रहा है, आपका वज़न ठीक ठाक है, तो ये समझिए कि आपका मेटाबॉलिज्म ठीक है। अगर आपका वज़न बढ़ता जा रहा है तो आपका मेटाबॉलिज्म ठीक नहीं है। ऐसी कंडीशन में आप जो है प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पाएंगी। तो सबसे पहले अपने मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल कीजिए और अपना वज़न कंट्रोल कीजिए। अपने वज़न को कंट्रोल करने के लिए काफ़ी चीज़ें आती हैं, उसे आप करिए, योगा करिए, एक्सरसाइज करिए, वॉक करिए। इसके बाद अपने डाइट में प्रोटीन की इस्तेमाल बढ़ा दीजिए। देखिए प्रोटीन का इस्तेमाल बढ़ा देंगी तो प्रोटीन का सप्लीमेंट भी ले सकती हैं या फिर प्रोटीन का डाइट भी ले सकती हैं। प्रोटीन अगर बढ़ाएंगे ना तो इससे आपका ओवोल्यूशन भी होगा, आपके एग जो नहीं बन रहे हैं एग अच्छे से बनेंगे। इसके अलावा आपका मेटाबॉलिज्म जो है ठीक ठाक रहेगा, जिससे कि आपको कंसीव करने में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा। तो आपको प्रोटीन का सोर्स बढ़ा देना है। प्रोटीन के सोर्स में आता है ह्यूमन बॉडी के लिए मुख्य होता है प्लांट वेस्ट, जो प्लांट वेस्ट होता है ना, जो प्लांट से निकला हुआ चीज़ें होती हैं वो प्रोटीन में आती हैं और उसको लेना चाहिए। जैसे कि आपकी दालें हो गई, सारी जितनी भी प्रकार की दालें हैं, मोटा अनाज है, ये सारे आपको प्रोटीन लेने चाहिए। ये सारी चीज़ें अपने डाइट में शामिल करने चाहिए जिससे कि प्रोटीन की कमी आपके अंदर ना हो। और भी सब कई बहुत सारी चीज़ों में प्रोटीन पाया जाता है। वीडियो अगर एक एक चीज़ पे बनाऊंगी तो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो प्रोटीन वाली डाइट आप अपने डाइट में शामिल करें, प्रोटीन वाली चीज़ अपने डाइट में शामिल करें, ताकि आपके अंदर मेटाबॉलिज्म जो आपका कम हो गया है, लूज हो गया है, आपके देखिए मोटा मेटाबॉलिज्म जब कम हो जाता है तो आपकी जो है वज़न भी बढ़ती है, आपके पैरों में क्रैम्प हो सकती है, दर्द हो सकती है, आप लो फील कर सकती हैं, हमेशा थकी थकी फील कर सकती हैं। तो ऐसे में ये जो है साइन देता है कि आपका मेटाबॉलिज्म बिल्कुल कम हो गया है, तो आप इसको बढ़ाइए प्रोटीन बेसिस और प्रोटीन वाली चीज़ों को अपने डाइट में ज़रूर शामिल कर लीजिए। इसके अलावा फिर आपको शुगर शुगर का मात्रा बिल्कुल भी नहीं लेना है, शुगर वाली चीज़ों को नहीं खाना है, बेक के आइटम को नहीं खाना है। जो भी बेक किया हुआ है, जो भी बेकरी वाला आइटम है, वो आपको बिल्कुल भी अपनी लाइफ से बिल्कुल हटा देना है, बिल्कुल हटा देना, नहीं तो ये आपको कभी भी प्रेग्नेंट नहीं बनने देगी। इसके अलावा फ्रेंड्स, अब जो भी आप अपने घर में जो खाना बनाने के लिए ऑयल यूज कर रही हैं उसको समय-समय पे चेंज करते रहना है। कभी आप जो है राइस का तेल यूज करिए, सनफ्लावर यूज करिए, ऑलिव ऑयल यूज करिए, मस्टर्ड ऑयल यूज करिए, यानी कि हर समय इस तेल को आपको चेंज करते रहना है। ये नहीं कि एक ही तेल को आप लेते रहिए। अगर आपको चाय पीनी है तो चाय पीने का मन कर रहा है तो आपको क्या करना है, ग्रीन टी पी लेना है। लेकिन चाय, कॉफ़ी, मतलब मेरे कहने का मतलब है कि अपनी लाइफ से जितनी भी सुगरी चीज़ें होती हैं, जितनी फैटी चीज़ें चीज़ें होती हैं, जितने चीज़ों में फ़ैट होता है, जितने चीज़ों में शुगर होता है, बिल्कुल भी आपको उसकी तरफ मुड़ के भी नहीं देखना है अगर आप प्रेग्नेंट होना चाहती हैं तो। अगर आपको लेना ही है तो हेल्दी लीजिए, हेल्दी डाइट लीजिए। आप नट्स हो गया, इसके अलावा सीड्स हो गए। सीड्स साइकिलिंग पे मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, उसे भी जाके चेकआउट करिए कि सीड्स को कैसे अपने जो है दिनचर्या में यूज करें। सीड्स को अपने डाइट में शामिल करें, नट्स को शामिल करें। इसके अलावा हेल्दी फूड अपने डाइट में शामिल करें। प्लांट बेसिस जितने सोर्स होते हैं प्लांट के, उतने जितने डाइट होते हैं, जितने चीज़ें आती हैं, दालें हो गए, मतलब हर चीज़ आप अपने डाइट में शामिल करिए। लेकिन फ़ैट, बाहर की तली भुनी चीज़ें, बेकरी आइटम, चटपटा, नम ज़्यादा नमकीन वाली सामान, इसके अलावा आपको ज़्यादा फैटी यानी कि तला भुना ज़्यादा बिल्कुल भी अपने लाइफ स्टाइल में नहीं शामिल करने हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको एक्सरसाइज करने हैं। सुबह की गुनगुनी धूप में अपने बॉडी को सुबह की गुनगुनी धूप में लेकर जाइए और वहाँ पे वॉक करिए, सूर्य नमस्कार करिए, अनुलोम विलोम करिए, बटरफ्लाई एक्सरसाइज करिए। जो भी आपको एक्सरसाइज आते हैं, जो चीज़ में आप कंफर्टेबल हो, वो एक्सरसाइज आपको करने ही करने हैं। बिना एक्सरसाइज के काम चलने वाला नहीं है। अपने लिए कम से कम आधे घंटे तो टाइम निकालिए ताकि आप आधे घंटे अपनी बॉडी को एक्सरसाइज करके और फिट रख सकें। और फ्रेंड्स जो भी डॉक्टर आपको दवा दिया है उसको लेना है। उसके अलावा अपने लाइफ स्टाइल में ये तीन चार चेंजेस करिए, आपको प्रेगनेंसी तीन से चार महीने में कंसीव हो जाएगी। लेकिन अपने लिए ईमानदार रहिए। अगर आप अपने लिए सोचेंगे कि अरे थोड़ा सा खा, ये चीज़ खा लेते हैं, उससे क्या बिगड़ने वाला है, तो इससे बहुत कुछ बिगड़ जाएगा, बहुत कुछ बिगड़ जाएगा। तीन से चार महीने ईमानदारी से अगर कंसीव करना चाहती हैं तो अपने डाइट को चेंज करिए, अपने लाइफ स्टाइल को चेंज करिए, आप कंसीव ज़रूर करेंगी, नहीं है।
इसमें कोई दो राय नहीं।
तो आपको पॉजिटिव रहना है, टेंशन स्ट्रेस नहीं लेने हैं और आप कंसीव कर लेंगी। तीन से चार महीने ट्राई करके देखिए और डॉक्टर जो भी आपको दिया है उसको भी ट्राई, उसको भी लेते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जो भी क्वेरी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा, उस पर वीडियो ज़रूर बनाने की कोशिश करूँगी। Thank you for watching, bye bye, take care, धन्यवाद।